हेलो गाईज कैसे आप लोग तो आप सभी का हमारी यूटूब चैनल भीके स्टेडिय में स्वागत है सो गाईज आज की वीडियो में मैं आप लोग के लिए फिजिक्स के कुछ इंपोर्टेंट कोर्चन्स लाया हूँ जिसमें हर टाइप के कोर्चन्स समलित है तो वीडियो को बीना स्क्रीप किए पुरा देखहेगा क्योंकि यह वीडियो आप लोग के लिए बहुत हिलफुल होने वाला है तो चलिए वीडियो को सुरू करते है तो चलिए गाई देखते हैं पहला कोचन्ट क्या है तो पहला option है रदरफोड, दूसरा option है जेजे थॉम्षन, तीसरा option है चैडविक, और चौता option है अंडर्सन तो इसको पहले आप खुद से करने का ट्राइ किजिए तो इसका सही अंसरों को option D यानि की अंडर्सन पोजिट्रोण का खूज अंडर्सन ने किया था इसी से और भी question बन सकते हैं जैसे कि अगर आपसे पूछे कि एलक्ट्रोण का खूज किस ने किया था तो इलक्ट्रोण का खूज जेजे थॉम्षन ने किया था और अगर आपसे पूछे कि न्यूट्रोण का खूज किस ने किया था तो न्यूट्रोण का खूज किस ने किया यह आप लोगो बताना है कि इसका सफ़्ाइए अंसर होगा अप्चन ए जानी निगेटिव चाज होता है यह आप लोग याद रखेगा सिम्प्ली स्कोई से भियाद रख सकते हैं कि लेक्ट्रोन पे कौन सा चार्ज होता है तो आगर आप से पूछे कि एगले कोश्चन की और कोश्चन नमबर थिरी एटम्स हैविंग सेम अटोमिक नमबर बड़ डिफ्रेंट अटोमिक मास इच कॉल्ड तो इसका सही अंसर होगा ऑप्शन भी यानि की आइसो टॉपस आइसो टॉपस को हिंदी में समस्थानिक भी कहते हैं और अगर आपसे पू इसमें आप लोगों को बताना कि एटम्स का अंदर जो नुकिलियस होता है उसका साइज कितना होता है तो इसका सही अंसर होगा ऑप्शन डी यानि कि 10 का पार माइनस 15 मीटर नुकिलियस का साइज होता है तो यह भी आप लोग याद रखिएगा तो चलिए बढ़ते अगले कोचन की और कोचन नमबर फाइब वाट डाज रेडियो एक्टिव सब्टांस इमीट यानि कि जो रेडियो एक्टिव सब्टांस होते हैं वो क्या उसर जित करते हैं आप लोग को बताना है तो इसका सही अंसर होगा ऑप्शन डी यानि कि आल आप दे एवर जो रेडियो ए तो इसका सभी अंसरों को ऑप्शन ए यानि कि होलोग्राफिक का यूज होता है थी डामेंशनल पिक्चर को खिचने में तो यह आप लोग याद रखेगा तो चलिए बढ़ते हैं लिए कोचन की और कोचन नमबर 7 तो इसका सही अंसर होगा ओप्शन B यानि कि केपलर के दोवारा गराहो के नियम का परतिपादन किया था तो यह आप लोग याद रखेगा तो चलिए बढ़ते हैं ले कोचन की और कोचन नमबर 8 which element is found in maximum quantity in the inverse यानि कि इसमें कहा गया है कि बर्मान में सबसे अधीक मातरा में पाये जाने वाला कौन सा तैतो है यह आप लोग को बताना है तो इसका सही अंसरों को option A यानि कि hydrogen जो है बर्मान में सबसे ज़्यादा मातरा में पाये जाता है तो यह आप लोग याद रखेगा तो चलिए बढ़ते हैं अगले कोचन की और कोचन नमबर 9 तो इसका सही अंसरों को option B यानि कि बूध वा सूक का कोई उपगरा नहीं होता है तो यह आप लोग याद रखेगा तो चलिए बढ़ते हैं अगले कोचन की और कोचन नमबर 10 इसका सही अंसरों को option A Saturn यानि कि सनी का सबसे याद रखेगा तो आज के वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको कोई वीडियो आटो तो आप कमेंट करना ना भूले तो मिलते हैं अपसे अगले वीडियो में तब तक क्लिया पाई